नमस्ते शायद इतनी ठंड में पहली बार परिक्षा पे चर्चाप हो रही है आम तोर पर फरवरी में करते हैं लेकिन आप विचार आया कि आप सब को 26 जन्वरी का भी लाब मिले फाइदा उठाया ना जो बहार के हैं उन्होंने गहे थे करता पर पर कैसा लगा बात अच्छा लगा अच्छा घर जाके क्या बताएंगे कुछ नहीं बताएंगे अच्छा साथियों समय ज़्यादा लेता नहीं हूं मैं लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि ये परिक्षा पर चर्चा मेरी भी परिक्षा है और देश के कोटी कोटी विध्यारसी मेरी परिक्षा ले रहे हैं कि मेरे देश का युवा मन क्या सोचता है कि उल्जनों से गुजरता है देश से उसके अपरिक्षा है क्या है सरकारों से उसके अपरिक्षा है क्या है उसके सपने क्या है संकल्प क्या है याने सचमुच मैं मेरे लिए ये बहुत बड़ा खजाना है और मैं तो मेरी सिस्टिम को कहा हुआ है कि इन सारे सवालों को इखटा करके रखिए कभी 10-15 साल के बार मोका मिलेगा तो उसको सोशल साइन्टिस्टों के द्वारा उसका एनालिसिस करेंगे और पीडी बदलती जाती है वैसे स्थीतियां जैसे बदलती जाती है वैसे उनके सपने उनके संकल्पों उनकी सोच कैसे बहुत माइक्रो तरीके से बदलती है इसका बहुत बड़ा फिसिस शायद ही इतना सेंपल किसी के पाथ नहीं होगा जीतर आप लोग मुझे सवाल पूछ करके बहिजते है चलिए लंबी बाते नहीं करते हैं मैं चाहूंगा कि कहीं शे शुरू करे तक हर बार मेरे पर एक सिकायत आती है किसाब ये कारका बहुत लंबा चलता है आपका क्यामत है लंबा चलता है लंबा चलना चाहिए अच्छा मुझे और कोई काम करना नहीं है अच्छा ठीक है आपी के लिए हो पताईए क्या करेंगे कौन पहले पूछते हैं दुनिया को बदलने की तमन्ना हो अगर दुनिया को बदलने की तमन्ना हो अगर दुनिया को नहीं खुद को बदलना सीखे माननिय प्रधान मंत्री जी आपका प्रेरक एवं ज्यान वर्दक उद्बोधन सदैव हमें सकारात्मक उर्जा एवं विश्वास से भर देता है आपके ब्रिहत अनुभव एवं ज्ञान पूर्ण मार्ग दर्शन की हम सब उच्छुकता से प्रतीक्षा कर रहे हैं माननिय, आपके आशिरवाद एवं अनुमति से हम इस कायरेकरम का शिभारम करना चाते हैं धन्यवाद मान्यवर माननिय प्रधान मंत्री जी अपनी समरिध सांस्कृतिक विरासत और स्थापत्य सौंदर्य के लिए प्रसिद्ध शहर मदुरई से अश्विनी एक प्रश्न पूछना चाहती है अश्विनी करपे आपना प्रश्न पूछिये अश्विनी करपे आपना प्रश्न पूछिये अश्विनी एक प्रश्ना पूछिये Honorable Prime Minister Sir, Namaskar My name is Ashwini I am a student of Kendra Vidyalya No.2 Madurai, Tamil Nadu My question to you sir is How do I deal with my family disappointment If my results are not good What if I don't get the marks I am expecting Being a good student is also not an easy job Expectations of others become so high That the person who is giving exam Gets so much stress and they go into depression Nowadays, it is common for students To cut their hands and become irritated And there is no one they could trust with their feelings Kindly guide me on this Thank you sir Dhanyabad Ashwini Honorable Prime Minister Sir Navteesh Dagur hails from the heart of India's capital Delhi The imperial seat of several empires With its charming blend of a grand medieval history And amazing architectural style Navteesh is seated in the hall And wishes to discuss an identical issue through his question Navteesh, please ask your question Good morning Honorable Prime Minister Sir I am Navteesh Jagur of Kendra Vidyalya, Pitampura, Delhi region Sir, my question to you is How do I deal with my family's situation When my results are not good Kindly guide me sir Thank you very much Thank you Navteesh You may God You'll do wonderful You'll never get me préal प्रियंका माननिय प्रधान मंत्री जी अश्विनी नवतेश एवं प्रियंका यहाँ महसूस करते हैं कि यह महाद्वपूर्न मुद्दा कई छात्रों को प्रभावित करता है और इसे हल करने के लिए आपका मार्ग दर्शन चाहते हैं अश्विनी आप क्रिकेट खेलती है क्या कि क्रिकेट में गूगली बॉल होता है निशाना एक होता है दिशा दुसरी होती है मुझे लगता है कि आप पहले बॉल में मुझे आउट करना चाहती हो अगर परिवार के लोगों के आपके से बहुत अपेक्षाय होना बहुत स्वाबा भी कहने है और उसमें कुछ गलत भी नहीं है लेकिन अगर परिवार के लोग अपेक्षाय हैं सोशल स्टेटस के कारण कर रहे हैं तो वो चिंता का विशेह हैं उनका सोशल स्टेटस का उन पर इतना दबाव होता है उनके मन पर इतना परभाव होता है कि उनको लगता है कि जब सोसाइटी में जाएंगे तो बच्चों के लिए क्या बताएंगे अगर बच्चे भीख है तो कैसे उनके सामने चर्चा करेंगे और कभी कभी माबाब भी आपकी ख्षम्ता को जानने के बावजुद भी अपने सूशल स्टेटस के कारण अपने आसपास के साथियों दोस्तों में कलब में जाते हैं सोसाइटी में जाते हैं कभी तालाब में कपड़े दोहे जाते हैं बैठते हैं बाते करते हैं बच्चों की बाते निकलती हैं, फिर उनको एक इन्फेर्टी कॉंप्लेक्स आता है, और इसलिए महार बहुत बड़ी-बड़ी बाते बता देते हैं अपने बच्चों के लिए, और फिर धीरे धीरे वो इंटर्नलाइज कर लेते हैं, और फिर घर में आकर के भी वो ही अपिक अपेशाएं करते हैं, और समाज जीवन में ये सहच प्रभृत्ती बनी हुई है, दूसरा, आप अच्छा करेंगे, तो भी हर कोई आपसे नई अपेशा करेगा, हम तो राजनीती में हैं, हम कितने ही चुनाओं क्यों नों जीत लें, लेकिन ऐसा दबाव पैदा किया जाता है कि हमें हारना ही नहीं है, दो सो लाएं हैं तो बोले, धाई सो क्यों नहीं लाएं, धाई सो लाएं तो तीन सो क्यों नहीं लाएं, तीन सो लाएं तो साड़े तीन सो क्यों नहीं लाएं, चारों तरफ से दबाव बनाए जाता है, लेकिन क्या हमें इन दबावों से दबना चाहिए क्या पल भर सोचिए कि आपको जो दिन भर कहा जाता है चारों तरफ से जो सुना जाता है उसी में अपना समय बर्बाद करेंगे कि आप अपने भीतर देखेंगे अपनी क्षमता अपनी प्रावरेटी अपनी आवश्रक्ता अपने इरादे थोड़ा हर अपेक्षाओं को उसके साथ जोड़िए आप कभी क्रिकेट मैच देखने गए होंगे तो आपने देखा होगा कि कुछ बैश्मन खिलने के लिए आते हैं और पूरा स्टेडियम हजहरो लोग होते हैं स्टेडियम में वेच चिलाना सरू करते हैं चोका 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 सिक्षा क्या वो ओडियंस की डिमांड के उपर चोग्य और चग्य लगाता है क्या ऐसा करता है कि कोई प्लेयर है कि चिलाते रहे कितना ही चिलाते रहे हैं उसका ध्यान उस ball पर ही होता है जो आ रहा है उस baller के mind को study करने की कोशिश करता है और जैसा ball है बैसे ही खेलता है न की audience चिलाता है focus रहता है अगर आप भी अपनी activity में focus रहते हैं तो या आपके जो कुछ भी धबाव बनता है आप एक शाय बनती है कभी न कभी आप उसको मिटवित करेंगे आप उस संकटों से बहार आ जाएंगे और इसलिए मेरा आपसे आगरह होगा कि आप दबावों के दबाव में न रहे हां कभी कभी दबाव को analysis कीजिए कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप स्वयम के विशे में अंडरेस्टिमेट कर रहे हैं आपके एक शंता बहुत हैं लेकिन आप खूद ही इतने difference mentality के हैं कि नया करने के लिए स्चोस होते नहीं तो कभी कभी वह अपेक्षाएं बहुत बड़ी ताकत बन जाती है बड़ी उर्जा बन जाती है और इसलिए अपेक्षाएं माबाप को क्या करना वहने पहले ही कहा सामाजी दमाओ में माबा अपने बच्चों पर दमाओ ट्रास्पर नहीं करना चुछिए लेकिन बच्चों ने अपनी क्षमता से कम भी अपने आपको नहीं आ करना चुछिए और दोनों चीजों की बर्देंगे तो मुझे पक्का विश्वात है कि आप ऐसी समस्याओं को बहुत आराम से सुल जा लेंगे कि कहां गया एंकर मानन ये प्रधान मंत्री जी आपका कोटी कोटी धन्यवाद आपके प्रेरक वचनों से अभिभावों को का अपने बच्चों के लिए समझने का मार्ग मिला है मान्यवर के दबाव मेरे न रहें हम गाट बानकर परिक्षा में उत्सा बनाए रखेंगे आपका धन्यवाद माननियवर प्रधान मंत्री जी चमबा प्रकृति के अंचुए सौंदर्यों को समेटे भारत के पैरिस के रूप में प्रसिद परवतिय नगर है चमबा हिमाचल प्रदेश से आरूशी ठाकुर अभासी माध्यम से हमसे जूड रही है आरूशी कृप्या अपना प्रशन पूछे माननियवर प्रधान मंत्री जी नमश्कार मेरा नाम आरूशी ठाकुर है और मैं केंद्रे विद्याले बनी खेग, धलाजी, जिलाचंबा की कक्षा ग्यारनी की छात्रा हूँ माननिय मेरा आपसे यह प्रशन है कि परिक्षा के दोरान जो बात मुझे सबसे जादा परिशान करती है वह यह है कि मैं पढ़ाई कहां से शुरू करूँ मुझे हमेशा लगता है कि मैं सब कुछ भूल गई हूँ और मैं इसी के ही बारे में सोचती रहती हूँ जो मुझे काफी तनाव देता है कृपय कर्व मार्दर्शन कीजिए धन्यवाद सर धन्यवाद आरूशी, माननिय प्रधान मंत्री जी भारत में धान का कटोरा के नाम से प्रसिद्ध राजिय चतिस गड़ की राजधानी है रायपूर रायपूर की अदिती दिवान इसी समस्या पर अपनी मन की जिग्यासा का समाधान चाहती है अदिती, अपना प्रशन पूछिए माननिय प्रधान मंत्री जी नमस्कार, मेरा नाम अदिती दिवान है और मैं कृष्णा पब्लिक स्कूल रायपूर चतिस गड़ में कक्षा बारवी की छात्रा हूँ मेरा आपसे यहाँ प्रशन है कि मैं इस बात को लेकर चिंतित रहती हूँ कि मुझे बहुत कुछ करना है लेकिन अन्तिम तक मैं कुछ भी नहीं कर पाती हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कार्य होते है यदि मैं अपना कोई कार्य समय पर पूरा कर भी लूँ तो और ज्यादा परिशान हो जाती हूँ क्योंकि फिर अन्य कार्यों को करने में या तो बहुत ज्यादा देर लगा देती हूँ या तो उन्हें आगे तक के लिए टाल देती हूँ मैं यह जानने के लिए उच्छुक हूँ कि मैं अपने सारे काम सही समय पर कैसे पूरे करूँ धन्यवाद धन्यवाद अदिती माने निय प्रधान मंत्री जी देखिए सिरफ परिक्षा के लिए नहीं वैसे भी जीवन में ताइम मेनेजमेंट की प्रती हमें जागरुक रहना चाहिए परिक्षा और नो परिक्षा आपने देखा होगा काम का धेर क्यों हो जाता है काम का धेर इसलिए हो जाता है इस समय पर उसको किया नहीं इसलिए और काम करने की कभी ठकान नहीं होती है, काम करने से संतोष होता है, काम न करने से ठकान लगती है, सामने दिखता है, अरे इतना सारा काम, इतना सारा काम, रुशी की ठकान लगती है, करना सुरू करें, दूसरा, आप कभी कागज पर अपना पैंसिल लेके डायरी पर लिखिए, एक हफ्ते भर आप नोट कीजिए, कि आप अपना समय कहां बिताते हैं, अगर पढ़ाई भी करते हैं, तो कितना समय किस विशे को देते हैं, और उसमें भी शॉटकट धूमते हैं, कि बेसिक में जाते हैं, बारिके हैं, थोड़ा अपना एक अईनालिसिस कीजिए, मैं पक्का मानता हूँ कि आपको ध्यान में आएगा कि आप जो आपकी पसंद की चीज़े है उसी में सबसे ज़्यादा समय लगाते है और उसी में खोए रहते हैं फिर तीन विशे ऐसे हैं जो कम पसंद है लेकिन जरूरी है वो फिर आपको बोज नंग लेगा मैंने दो-दो घंटे महनत की लेकिन यह तो हुआ नहीं और इसलिए आप सिरफ पढ़ना दो घंटे ऐसा नहीं लेकिन पढ़ने में भी जब फ्रेश माइंड है तब जो सबसे कम पसंद विशे हैं आपको सबसे ज़्यादा कठीन लगता है ताई किजिए पहली 30 मिनिट इसको फिर एक पसंद की वाला विशे है 20 मिनिट उसको फिर थोड़ा कम पसंद वाला 30 मिनिट उसको आप ऐसा स्लैब बनाईए तो आपको रिलेक्षरसन भी मिलेगा और आपको धीरे धीरे उन विशेओं पर रूची बढ़ेगी जो आप नॉर्मली टालते हैं और अच्छे विशे में खोई रहते हैं और समय भी तो भोच जाता है आपने देखा होगा आप मैंसे जो लोग पतंग चगाते होंगे मैं जो बत्मन में बहुत शौक था पतंग की जो माजा होता है दागा होता है वो कभी एक दूसर में उलज जाकर के एकदम से बड़ा गुच्छा बन जाता है अब बुद्धिमान इंसान क्या करेगा यू यू खीचेगा क्या ठाकट लगाएगा क्या इसा नहीं करेगा तो तीरे से एक एक तार को पकड़ने कोशिश करेगा कि खुलने का रास्ता कहा है और फिर दीरे दीरे खुलेगा तो इतना बड़ा गुच्छा भी आराम से खुल जाएगा और सारा माजा सारा धागा एक जैसी जरूत है वैसा उसके हाट लग जाएगा हमें भी उस पर जोर जोबर्दस्ति नहीं करनी है आराम से सोलूशन निकालना है और अगर आराम से सोलूशन निकालेंगे तो मुझे पक्का विश्वास है कि आप उसको बड़े धंग से करेंगे दूसरा आपने कभी घर में अपनी मां के काम को अबज़र्व किया है क्या यूँ तो आपको अच्छा लगता है कि जैसे स्कूल साये तो मांने सब रेडी करके लखा था सुब स्कूल जाना था तो मांने सब तयार करके लखती लगता था लगता तो बहुत अच्छा है लेकिन क्या कभी observe किया है कि मा का time management कितना बढ़िया है उसको पता है सुबह ये है तो मुझे 6 बजे ये करना पड़ेगा साड़ी 6 बजे ये करना पड़ेगा उसको 9 बजे जाना है तो ये करना पड़ेगा वो 10 बजे घर आएगा तो ये करना पड़ेगा यानि इतना perfect time में जे management मा का होता है और जबकि काम सबसे ज़्यादा मा करती रहती है लेकिन किसी काम में उसको बोज अनुप पड़ी होता है ठक गई, बहुत काम है, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं करती क्यों? उसे मालूम है कि मुझे इतने घंटे में ये ये तो करना है और जब extra time मिलता है कभी वो चूप नहीं बैठती कुछ नों कुछ अपना creative activity करती रहती है सुई धाका लेके बैठ जाएगी, कुछ नों करती रहेगी रिलेक्ष करने लिए भी विवस्तनी विवस्ता रखती है अगर मा की गत्वीद्य को धंग से observe करोगे तो भी आपको as a student अपना time management का महत्व क्या होता है और time management ने 2 गंटे, 4 गंटे, 3 गंटे, ये नहीं micro management चाहिए किस विशय को कितना time देना है किस काम को कितना time देना है और इतना बंधन भी नहीं डालने है कि बस 6 दिन तक ये करूँगा ही नहीं क्योंकि मुझे पढ़ना है फिर तो आप ठक जाओगे आप धंग से उसको distribute कीजिए समय को जरूर अप्वालाब होगा धन्यवाद Thank you, Honorable Prime Minister Sir for guiding us to be methodical and systematic in order to be an effective student Honorable Prime Minister Sir Rupesh Kashyap, hailing from Bastar District of Chhattisgarh is known for its distinctive tribal hour the enchanting Chitrakut waterfalls in the finest quality of bamboo Rupesh is present here with us and needs your advice on a topic that is of vital significance Rupesh, please ask your question Good morning, Honorable Prime Minister Sir My name is Rupesh Kashyap I am a student of class 9 from Swami Atmanand Government English From Swami Atmanand Government English Medium School Sir, my question is how can I avoid unfair means in exams Thank you, Sir Thank you, Rupesh Honorable Prime Minister Sir from the heritage city of Jagannathpuri the spiritual capital of Odisha famed for its magnificent corn-shaped layout ratyatra and seren beaches Tanmay Biswal seeks your guidance on a similar issue Tanmay, please ask your question Honorable Prime Minister Sir Namaskar My name is Tanmay Biswal I am a student of Javanavaday Vidyalay Konark Puri Odisha My question to you, Sir is how to eliminate cheating or copying activities of the students during examination kindly guide me on this Thank you, Sir Thank you, Sir Manini Pradhan Mantri Ji Rupesh and Tanmay Parish I am a student of I am a student of but I am a student of good Now you say I am a student of a student of supervisor made a intelligent vert that has changed and has been और इसलिए समाज इस सच यह हम सब को सोच रहा होगा दूसरा अनुभव आया है कि कुछ कुल या कुछ ऐसे टीचर्स जो टूशन क्रासिस चलाते हैं उनको भी लगता है कि मेरा स्टूरंट अच्छे तरह से निकल जाए क्योंकि मैं उसके माबाब से पैसे लिए है कोचिंग करता था तो वह भी उसको गाइड करते हैं मदद करते हैं नकल करने के लिए करते हैं इसे टीचर होते हैं नहीं होते हैं तो बोलीए ना और उसके कारण भी दूसरा मैंने देखा है कुछ स्टूडेंट पढ़ने में तो टाइम निर्गाते हैं लेकिन नकल करने के तरीके ढूनने में बिड़े क्रियेटिव होते हैं उसमें घंटे लगा देंगे वो कापली बनाएंगे तो उसनी छुटे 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 अक्षर होगी बनाएंगे कभी-कभी तो मुझे लगता है कि इसके बजाए उन नकल के तरीके नकल की टकनीक उसमें जितना दिमाग खापाता है और बड़े क्रियेटिव होते हैं यह चोरी करने वाले इसके बजाए अगर उतना ही समय है उसी क्रियेटिविटी को टालेंट को सीखने में लगा देता तो शायद वो अच्छा कर पा था किसे न उसको गाइड करना चाहे था किसे न उसको समझाना चाहे था दूसरा ये बात समझ के चले अब जिन्दगी बहुत बदल चुकी है जगत बहुत बदल चुका है और इसलिए ये बहुत आवशक है कि एक एक एक्जाम से निकले मतलब जिन्दगी निकल गई ये अज़ आपको डगर डगर हर जगह पे को इनको एक्जाम देनी पड़ती हैं कितनी जगह पे नकल करोगे जी और इसलिए जो नकल करने वाला है वो शायद एकाद दो एक्जाम को तो निकल जायेगा लेकिन जिंदगी कभी पार नहीं कर पाएगा कि नकल से जिन्दगी नहीं बन सकती हैं हो सकता है एक्जाम में मार्स इधर उदर करके ले आए लेकिन कहीं कहीं तो क्वेस्चनिबल होगा ही और इसलिए यह बातामन हमको बनाना होगा कि एकाथ एक्जाम में तुमने नकलती हो गया तुम निकल गये लेकिन आगे चल करके शायद तुम जिन्दगी में फसे रहोगे दूसरा जो विद्यार्थी कड़ी मेहनत करते हैं उनसे में मैं कहूंगा कि आपकी मेहनत आपकी जिन्दगी में रंग लाएगी हो सकता है कोई ऐसा ही फालतू दो-चार मार्स आपसे उपर ले जाएगा लेकिन वो कभी भी आपकी जिन्दगी की रुकावट नहीं बन पाएगा आपके भीतर की जो ताकप है वही ताकत आपको आगे ले जाएगी क्रिपा करके उसको तो फाइदा हो गया है चलो मैं भी उस रास्ते पर चल पड़ू ऐसा कभी मत करना कभी मत करना दोस्तों एक्जामे तो आती हैं जाती हैं हमें जिन्दगी जीनी है जी भर के जीनी है जित्ते जित्ते जिन्दगी जीनी है अर इसलिएं हमें शौर्टकट की दरब नहीं जाना चाहिए और आपको जनता है रेलवे कोई कारण नहीं, ऐसे ही बस मजा आता है। तुम्हां लिखा है, शौटकर बिल कट यू शौट, इसलिए कोई अगर शौटकर से कुछ कर लेता होगा, आप उसके टेंशन को पालिए मत, आप अपने आपको उसे मुक्त रखिए, आप अपने पर फोकस कीजिए, आपको अच् मिलेगा। धन्यवाद। धन्यवाद माने ये प्रधान मंत्री जी, आपके वचन सीधे हमारे रिदे में उतर गए हैं। आपका धन्यवाद। अट्रेबल प्राइम मिनिस्टर सर, फ्रॉम पलकार, दे लाइंड अव पैडिफिल्स, विधा जेंटल ग्रीज केरिज दारोम सूजल के सीक्स यूर गाइदेंस। सूजल प्लीज आस्क यूर क्वेश्चिन नमस्कार, आधर नियप्रदान मंत्री महोदै, मेरा नाम तेज़ सुझे है, मैं नौवी कक्षा में केंद्रे विध्याले कंजी को अरनाकुलम संभा का चात्र हुँ, मेरा प्रशन ये है, अच्छी परिणामों के लिए दोनों जरूरी है, कृपिया अपना माग दर्शन दीजिए, तन्यवाद स्वीमा, थैंक यू सूजल, ओन्रेबल प्राइम मिनिस्टर सर, क्या सवाल साहूँ का है, क्या पूछ रहते हैं? हाट वर्क के बार, हाट वर्क, हाट वर्क और स्मार्ट वर्क, हाट वर्क और स्मार्ट वर्क, थैंक यू सुझ अच्छा अपने बच्पन में एक कथा पढ़ी होगी, सबने जुरूर पढ़ी होगी, और इससे आप अंदाज लगा सकते हैं, कि स्मार्ट वर्क क्या होता है, हाट वर्क क्या होता है, हम बच्पन में थे तो एक कथा सुना पढ़ाते थे, कि एक गड़े में पानी था, पानी जरा गहरा था, और एक कववा पानी पीना चाहता था, लेकिन अंदर वो बहुच नहीं पाता था, तो इस कववे ने छोटे-छोटे कंकर उठा करके उस गड़े में डाले, और दिरे-दिरे पानी उपर आया, और फिर उसने आराम से पानी पीया, सुना है लिए कथा, अब इसको आप क्या कहेंगे, हाड़ वर कहेंगे, कि स्मार्ट वर कहेंगे, और देखिए, ये जब कथा लिखी गई रहे, तब स्ट्रॉ नहीं था, वरना एक कववा, बाजार में जाके स्ट्रॉ लेके आता, कुछ लोग होते हैं, जो हाड़ वर की करते रहते हैं, कुछ लोग होते हैं, जिनके जबन में हाड़ वर का नामों नुशान नहीं होता हैं, कुछ लोग होते हैं, जो हाड़ ली स्मार्ट वर करते हैं, और कुछ लोग होते हैं, जो स्मार्ट ली हाड़ वर करते हैं, और इसलिए कोवा भी हमें सिखा रहा है कि स्मार्टली हार्ड वर्क कैसे करना और इसलिए हमें हर काम को पहले काम को बारी कैसी समझी है कुछ लोग होगे आपने देखा होगा कि चीजों को समझने के बज़ाए सीधा ही अपनी बुद्धी अपनाना शुरू कर देते हैं तो धेर सारी महनत करें परणा मिलता ही नहीं है मुझे आध है मैं बहुत पहले ट्राइबल बेल्ट में काम करता था तो मुझे काफी इंटियर में जाना था तो किसी ने हमें कुछ जमाने की जो पुरानी जीप होती थी उसने विवस्था कि आप उसको लेके जाईए अब सुबह हम कोई साड़े पाच बेने कलने माले थे लेकिन हमारी जीप चली नहीं रही थी हम अब धेर सारी कोशिश से कि धक्ये मारे यह किया दुनिया भर का हाड़ वर्क किया कि दिए हमारी जीप नहीं चली है कि साथ सारे साथ बज गये तो यह मेकनिक को बुलाया है अब मेकनिक ने मुश्किल से दो मिनिट लगाया होगा और दो मिनिट में उसने चीख कर दिया और फिर वो कहे सब दो सो रुपे देने पड़ेंगे जायार दो मिनिट का 200 रुपया बुले साब है दो मिनिट का 200 रुपया नहीं है यह 50 साल के अनुभव का 200 रुपया है अब हम हाड़वर् कर रहे जिब नहीं चल रही थी उसने स्माटली थोड़े से बोल्ट आइड करने थे हाट लिए उसको दो मिनिट लगा हो गए गड़ी चल गई कहने का ताथ पर यह है कि हर चीज बड़ी महनद मद्दूरी से करेंगे तो होगा ऐसा आप देखा होगा पहलवान जो होते हैं नहीं जो खेल कुट की दुनिया के लोग होते हैं कि उसको कौन सा खेल से वो जुड़ा हुआ है कि उस खेल में उसको किस मसल्स की ज़रुवत होती है कि जो ट्रेनर होता है उसको मानूम है अब जैसे कि विकेट के पर होगा तो विकेट के पर को ऐसे ही जुक करके गंतों तो खड़े रहना होता है अब हमें क्लास में कुछ गलत किया और टीचर कान पकड़के नीचे बिठा देते हैं ऐसे हाथ पैर में अंदर डालके तो कितना दर्द होता है होता है कि नहीं होता है एक तो साइकोलोजिकल भी होता है फीजिकल भी होता है कि पैर ऐसे करके कान पकड़क बैठना होता है तकलिफ होती है ना लेकिन यह जो विकेट कीपर होता है ना उसकी ट्रेनिंग का हिस्सा होता है उसको गंतों तक ऐसे कड़ कि ताकि दीर दिर उसके वो मर्सल मजबूत हो जाएं ताकि वो विकेट कीपर के आतस क्वार होता है तो सेati'll— उसको विधा की ज़रूत नहीं है उसको दूसरी ज़रूत तो उसको वो कर्वाते हैं और इसलिए हमेह हम भी जिस चीज पे जरूरत है वहीं फोकस करना शाहिए जो हमारे लिए उप्योगी है हर चीज प्राप्त करने की कोशिश से मेहनत बहुर लगेगी हाथ पर उचे करते रहो दोड़ते रहो टिकना करो फलाना करो जेनरल हेल्थ के लिए फिटनेस के लिए ठीक है लेकिन अगर वो परिणाम भी देता है अगर बॉलर है और उसके ये मसल्स ठीक नहीं है तो कहां बॉलिंग कर पाएगा कितनी ओवर कर पाएगा जो लोग बेट लिप्टिंग करते हैं उनके अलग परकार के मसल्स को मजबूत कर ना होता है हाड़ वर तो वो भी करते हैं लेकिन वो स्मा सब्सक्राइब करते हैं तब जाकर के प्रोणा बिखते हैं बहुत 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 धन्यवाब थैंक यू ओनरेबल प्राइम मिनिस्टर सर्व और इंसाइथफुल गाइदेंस ओन चूजिंग कंसिस्टेंट हाड़ वर्क इन और लाइज माननिय प्रधान मंत्री जी गुरु द्रोनाचार्य के नाम से विख्याद साइबर सिटी हरियान के प्रसिद्ध और द्योगिक नगर गुरु ग्राम की छात्रा जोविता पात्रा सबागार में उपस्तित हैं और आपसे प्रशन पूछना चाहती हैं जोविता कृप्या जवाहर नवोदे विद्याले गुरु ग्रु ग्राम हरियाना जोविता कि ए आप साइबर से जोडर से थे एंट परिक्षापे चरजा 2023 ओनर बाट बाट जोविता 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 हैं जोडर का जोडर विता जोडर सोडरा प्रधान मंत्री जी टानली काइट लिए टा थैंक्यू सर ड़न्य वाज जोविता माननिय प्रधान बंत्री जी जोविता पात्रा एक एव्रेश स्टूदेंट आपसे एक्जामे कैसे भैितर करें इसके बारे में आप से मांग कर्षण चाहते है क्रिप्याउन का मांग दर्शन करें माननिय प्रधान मंत्री जी कि सबसे पहले तो मैं आपको बदाई देता हूं कि आपको पता हैं कि आप एबरेज हैं कि वरना ज्यादा तर लोग ऐसे होते हैं जो बीलो एबरेज होते हैं और अपने आपको बड़ा तिश्मार खामानते हैं सब बंदर के वापारी मांते हैं तो मैं सबसे पहले आपको और आपके माता-पिता जुगी भी बदाई देता हूँ एक बार आपने इस सत्य को स्विकार कर लिया कि हाँ भी मेरी एक शेप शमता है मेरी अस्तिती है मुझे अब इसके अनुकुल चीजों को ढूड़ रहा होगा मुझे बहुत बड़े तिश्मारखा बनने के ज़रूत नहीं है हम अपने सामर्थ को जिस दिन जानते हैं न तो हम सबसे बड़े सामर्थवान बन जाते हैं उखते हैं जो लोग खुद के सामर्थ को नहीं जानते हैं उनको सामर्थवान बनने में भाहत सारी दुकावट आती है इसलिए इस स्थिति को जानना यह अपने आप में इश्वर ने आपको शक्ति दी है आपके टीचर से शक्ति दी है आपके परिवार ने शक्ति दी है और मैं तो चाहूँगा हर माबाप से आप बच्चों का सही मुल्यांकन कीजिए उनको उनके अंदर हीन भावना पैदा होने मत दीजिए लेकिन सही मुल्यांकन कीजिए कभी कभी आप लोग उसको कोई बहुत बड़ी महंगी चीज लानी है तो आप आराम से उसको करें नहीं भी अपने घर की अतनी ताकत नहीं है इस चीज हम नहीं ला पाएंगे ऐसा करो दो साल इंतजार करो तो इसमें कुछ बुरा नहीं है अगर आप घर की स्थिति के सबन मे बच्चे से 46 करते हैं तो इसमें कुछ बुरा नहीं है और इसलिएилось हम एक सामान्य स्तर के बैकती है और जानातर लोग सामान्य स्तर के होते हैं एक्स्ट्राओरिनरी बहुत कम लोग होते जिए लेकिन सामान्य लोग असामान्य काम करते हैं और जब सामान्य व्यक्ति असामान्य काम करते हैं तब वो कहीं उंचाई पर चले जाते हैं average के मांदन को तोड़ करके निकल जाते हैं और इसलिए हमें कभी भी यह सोच रहा है दुनिया में आप देखिए जावादर जो लोग सफल हुए है वो क्या है जी वो किसी जमाने में average लोग थे कि असामान ने काम करके आये हैं बहुत बड़ा प्रणाम लेका अब आपने देखा होगा इन दिनों दुनिया में पूरे विश्व की आर्थिक सृतियों की चर्चा हो रही है कौन देश कि कितना आगे गया कि इसकी आर्थिक सिती कैसी है और कोरोना के बात तो ये बड़ा मांदबंद बन गाया है और ऐसा तो नहीं है कि दुनिया के पास अर्थव्यत्ताओं की कमी है बड़े-बड़े Nobel Prize winner है जो गाइड कर सकते हैं कि ऐसा करने से आर्थिक स्थिति ऐसी बनेगी ऐसा करने से ऐसी कि आर्थिक स्थिति कोई कमी नहीं है ज्यान का प्रवाब बातने वाले तो हर गली मोहले में आजकल अवेलेबल हैं और कुछ विद्वान भी अवेलेबल हैं जिन्नों ने बहुत कुछ किया है लेकिन हमने देखा है कि भारत आज दुनिया में आर्थिक जो तुन्नात्मक हो रहा है भारत को एक आशा की किरन के रुप में देखा जा रहा है आपने दो तिन साल पहले देखा होगा हमारी सरकार के विशे में यही लिखा जाता था कि इनके पास कोई कॉनमिस नहीं है सब एवरेज लोग है प्राहिमिस्टर को भी एकॉनमिस का कोई ज्ञान नहीं है ऐसा ही लिखा जाता था अब पढ़ते हैंगे नहीं पढ़ते हैं लेकिन आज दुनिया में वही देश जिसको एवरेज कहा जाता था वो देश आज दुनिया में चबक रहा है दोस्तों और इसलिए हम इस प्रेशर में न रहें दोस्तों कि आप एक्स्ट्राउडिनरी नहीं है और दूसरी बात आप एवरेज भी होंगे आपके भीतर कुछले कुछते एक्स्ट्राउडिनरी होगा ही होगा और जो एक्स्ट्राउडिनरी है उनके भीतर भी कुछले कुछ एवरेज होगा हरे के पाज इश्वर ने एक अभूद पूर्वक शंता दी होती हैं बस आपको उसको पहचानना है उसको खात पानी डालना है आप बहुत तेजी साके निगर जाएंगे ये मेरा भी स्वास है धन्यवाद है अभ्या करता कर दो करःएंड है आपको पूर्ण प्राम झालिए लोग ये टो आपको तूंज ओली उएंगे तूंध राय्ज पूर चाहिए, आपका ब्र्बाद मिनिस्ट अभ्याद कर दो एंख बूर्ण प्रद पार्वर्णिट जान्वाद झूंड प्रिश्टर अंश on a fundamental issue that affects many students like her. Manat, please ask your question. नकरात्मक राय रखने वाले लोग भी है. क्या वे आपको प्रभावित करते हैं? यदि हां करते हैं, तो आप आत्मसंध्या की भावना से कैसे उभरते हैं? मैं इसमें आप से मार्क दर्शन चाहती हूँ. धन्यवाज श्रीमान. Thank you, Manat. Honorable Prime Minister, Sir. Aastami Sane resides in South Sikkim, an area famous for its tea gardens, breath-taking beauty and tranquil, undisturbed, snow-clad Himalayas. She also requests your directions on identical matter that needs to be addressed. Aastami, please ask your question. Thank you. Thank you, Aastami. Mananiniya Pradhan Mantri Ji, Rastri Pita Mahatma Gandhi, Sardar Patel और Swami Dayananda Saraswati जैसे महापुरुशों की जन्व भूमी, गुजुरात की कुम-कुम प्रताब भाई-सोलंकी आभासी माध्यम से जुड रही हैं और इसी तरह की दुविदा में हैं. कुम-कुम आपसे मार्क दर्शन चाहती है. कुम-कुम, कृपे आपना प्रशन पूछिए. मानन यह प्रदान मंत्री महाँ रही, मेरा नाम सोलंकी कुम-कुम है, मैं कुक्षा बार्वी, श्री हडालाबाल हाइस्कूल, जिल्ला एहमदाबाद, गुजरत की छात्रा हूँ. मेरा प्रशन है है कि आप इतने बड़े प्रजादांत्री बिश्के प्रदान मंत्री है, जिने कितनी सारी चुनोतियों का सामना करना पड़ता है. आप इन चुनोतियों से के से लटते है, प्रवप्या करके मुझे मार्दशन दीजिए तन्यावाइ. प्रशन है कि मेरी नानी जी, कवीता ए माखी जा मुझे हमेशा सला देती है आप से सीखने के लिए कि आप कैसे विपक्ष के लगाए हुए हर आरोप, हर आलोचना को टॉनिक और अवसर के रूप में देखते हैं, आप ऐसे कैसे करते हैं मोदी जी, कृप्या हम युवाओं को भी प्रेर ना दे, ताकि हम जीवन के हर परिक्षा में सफल हो, धन्यवाद. ठैंक यू आकाश, माननिय प्रधान मंत्री जी, आपका जीवन करोडो युवाओं का प्रेर रख रहा है, मननत, अस्टमी, कुमकुम और आकाश, जीवन में आने वाली चुनोतियों में कैसे सकारात्मक रहकर सफलता प्राप्त करें, इस विशह पर आपका अनुभाव जान करते हैं, कृपया मार्ग दर्शन करें, माननिय प्रधान मंत्री जी, आप लोग एक्जाम देते हैं, और घर आकर के जब परिवार के साथ या दोस्तों के साथ बैढते हैं, कभी टीचर से निकट नाता है कि उनसे बैढते हैं, और कोई सवाल का जवाब ठीक नहीं आया, तो आपका पहला रिएक्शन होता है, यह आउट ओफ सिलिबस था, यह होता है ने, यह भी आउट ओफ सिलिबस हैं, लेकिन मैं अंदाज कर सकता हूँ कि आप क्या कहना चाहते हैं, अगर आपने मुझे न जोड़ा होता, तो शायद आप अपनी बात को और धंग से कहना चाहते होंगे, लेकिन शायद आपको मालूम है, कि आपके परिवार वाले भी सुन रहे हैं, तो ऐसा खुल करके बोलने में खत्रा है, इसने बड़ी चतुरा ही था, आपने बुझे अधल लपेट लिया है, देखिए जहां तक मेरा सवाल है, मेरा एक कन्विक्शन है, और मेरे लिए यह आर्टिकल अप फेट है, मैं सिध्धांत तह मानता हूँ, कि सम्रिद्ध लोकतंतर के लिए आलोचना एक शुद्धी यगन है, आलोचना यह सम्रिद्ध लोकतंतर की पुर्वशर्थ है, और इसलिए आपने देखा उसमें सब लोग अपनी चीज़े डालते हैं, और ओपन सोर्स टेकलोलोजी के मादियम से, यह allow किया जाता है कि देखिए भी हमने किया है हम यहां जाकर क्या अटके हैं हो सकता है कुछ कमिया होगी तो लोग उसके अंदर अपने-अपने technology को insert करते हैं और काफी लोगों के प्रयासते वो एक्तम से सम्रुद्ध एक software बन जाता है यह open source आजकल बहुत ही ताकतवर एक instrument बना जाता है उसी प्रकार से कुछ कम्पनिया अपनी product को market बर रखती हैं और challenge करती है कि उसमें जो कमिया है वो दिखाएगा उसको हम इनाम देंगे bound system की व्यवस्ता खड़ी हुई है इसका मतलब यह हुआ कि हर कोई चाहता है कि कमिया जो हो उससे मुक्ती का रास्ता कोई इंगीत करेता हो तो होगा ना लेकिन कभी कभी क्या होता है आलोचना करने वाला कौन है उस पर सारा मामला सैट हो जाता है जैसे माल दीजिए आप यहां स्कूल के अंदर फैंसी ड्रेस कंपूटिशन है और आपने बड़े चाव से बढ़िया फैंसी ड्रेस पहन करके गई और आपका प्रिय दोस्त है एकड़म प्रिय दोस्त जिसकी मात आपको हमेशा अच्छी लगती है वो कहेगा यार तुमने ऐसा क्या पहना यह अच्छा नहीं लग रहा है तो आपका एक रियक्शन होगा और एक स्टूड़न्ट है जो आपको थोड़ा कम पसंद है नेगेटिव वैबर सेंस हमेशा आते हैं उसको देखते ही आपको उसके बाते बिल्कुल पसंद नहीं है वो कहेगा देखो यह क्या पहन के आया है क्या से पहनते हैं क्या तो आप आपको एक दूसरा यह चलोगा क्यों जो अपना है वो कहता है तो आप उसको पोजिटिव लेते हैं उससा अलोचना को लेकिन जो आपको पसंद नहीं है वो वही कह रहा है लेकिन आपको गुश्चात है तू कौन होता है मेरी मर्जी ऐसा ही होता है न उसी प्रकार से आप आलोचना करने वाले आदतन करते रहते हैं तो उनको एक बक्से में डाल दीजिए दिमाग खपाई यह मत ज्यादा क्योंको उनका इरादा कुछ और है अब घर में आलोचना होती है क्या मैं समझता हूं कुछ गलती हो रही है घर में आलोचना नहीं होती है यह दुरभागे का विशा है आलोचना करने के लिए माबाप को भी बहुत अध्यान करना पड़ता है आपको अबजर करना पड़ता है आपके टीचर को मिलना पड़ता है आपके दोस्तों की आदते जान कि बहुत बारी की इसे कुछ बोलते हुये माबाप ओबज़ोर करते हैं फिर कभी आप किस अच्छे मूडि में होते हो देखते हैं और जब अच्छे मूडि में होते हैं अकेले होते हैं तब प्यार से तो वो सही जगा पे वो रजिष्टर होता है वो आलोचना काम आज़ें आजकल माबाप को टाइम नहीं है वो आलोचना नहीं करते हैं और जो गुस्सा आपको आता है न वो टोका-टोकी काता है कुछ भी करो खाने पर बैठे हैं कुछ भी कहेंगे ये खाया तो भी कहेंगे नहीं खाया तो भी कहेंगे यहीं होता है न देखिए अब आपके माता पिताजी आपको पकड़े के घर जाके क्या आज़ें तोका-टोकी जो है वो अलोचना नहीं है अब माबाप से मैं आगरह करूंगा कि किर्पा करके आप अपने बच्चों की भलाई के लिए ये तोका-टोकी के चक्कर से बाहर निकलिए उससे आप बच्चों की जिन्दगी को मोल नहीं कर सकते हैं उपर से इतना मन से कुछ उड़िन अच्छे मूर में हैं कुछ अच्छा करने के मूर में हैं और आपने सुवेह कुछ कह दिया देख दूठ ठंडा हो गया तो दूठ पीता नहीं है शुरू कर दिया तो तो ऐसा ही है फ़लाना देख कैसा करता है तुरंट सुभे अपनी मां कहती है से दूठ पे लेता है फिर उसका दिमाख फटलता है और दिन भर का उसका काम है बरबाद हो जाता है और इसलिए अब आप देखिए हम लोग पार्लामेंट में कभी आप लोग पार्लामेंट का डिबेट देखते होंगे, पार्लामेंट का जो टीवी है, कुछ लोग बहुत अच्छी तैयरी करके आते हैं, पार्लामेंट में अपनी स्पीच देने के लिए, लेकिन स्वभाव से जो सामने व देते बैठे बैठे और उसको मालूम है कि टिपनी ऐसी है कि वो रियक करेगा ही करेगा तो हमारा MP होता है उसको लगता है अब important यसकी टिपनी है इसलिए जो तैयरी करके आया है वो छुड़ जाती है और वो उसी की टिपनी को जबाब देता रहता है आपना पूरी बर्मादी कर देता है और अगर टिपनी है है हसी मजाग में बॉल खेल दिया खेल दिया छुट्टी कर दी दूसरी सेकंड पर अपने विशे पर चला जाता है तो उसको फोकस एक्टिविटी का परणाम मिलता है और इसलिए हमें अपना फोकस चोड़ना नहीं ये दूसरी बात है देखे आलोचना करने के लिए बहुत महनत करनी पड़ती है बहुत अध्यान करना पड़ता है उसका एनालीजिस करना पड़ता है कंपरिजिन करनी पड़ती है बुद्काल देखना पड़ता है वर्तमान देखना पड़ता है भविष्ट देखना पड़ता तब जाके आलोचना संभव होती है और इसलिए आजकल शौटकर्ट का जमाना है ज्यादा तर लोग आरोप करते हैं आलोचना नहीं करते है आरोप और आलोचना के बीच में बहुत बड़ी खाई है हम आरोपों को आलोचना न समझे आरो आलोचना तो एक प्रकार से वो नूट्रियंट है जो हमें समृद्ध करता है आरोप वो चीज़े हैं जिसको हमने आरोप लगाने वालों को गंपीरता से लेने के जरूत नहीं है समय बरबाद की जरूत नहीं है लेकिन आलोचना को कभी लाइट नहीं लेना चाहिए आलोचना को हमेशा मुल्यवान समझना चाहिए वो हमारी जिन्दगी को बनाने के लिए बहुत काम आती है और अगर हम इमांदार हैं हमने प्रामानिक सत्य निष्टा से काम किया है समाज के लिए काम किया है निष्ट मक्सद के लिए काम किया है तो हारोपों की बिलकुल परवा मत किजिए दोस्तों मैं समझता हूँ आप आपकी सकारात्मक उर्जा ने करोडों देशवासियों को नया मार्ग दिखाया आपका धन्यवाद। माननिय प्रधान मंत्री जी, तालों के शहर बोपाल के दिपेश अहिरवार आभासी माध्यम से हमसे जुरे हुए है। एवं मानिय प्रधान मंत्री जी से प्रशन पूछना चाहते हैं। दिपेश क्रिप्या आपना प्रश्न पूछे। दिपेश माननिय प्रधान मंतरी जी अधिताब गुपता का प्रश्न इंडिया टीवी द्वारा चुना गया है अधिताब हमसे आभासी माध्यम से जुड़े रहे हैं अधिताब अपना प्रश्न पूछिए। आप से भी हमारी डिश्ट्राक्शन जो हे वह और जड़र बढ़ती जा रहे हैं। हमारा फोकस पढ़ाई पे कम होता है औरर सोच्ट डिया पे ज्याद होता है। धन्यवाद अधिताब, अरॉब प्रम मिनिस्टर शार, न स्ट कुछ Smith Rai on a subject that is central to many students. Her question has been selected by Republic TV. कमाक्षी, प्रेस आस रीज़र प्रम मिनिस्टर शार्टेश चुछु कुछुंछु के तरके सिर्थ, हो इस कुछु देल्हें. to you is what are the different ways that can be adopted by a student to not easily get distracted during their exam times. Thank you. दिपेस बैंगलोर साउथ से बोल रहा हूँ. मुझे आपसे एक प्रश्न है. ओनलाइन पढ़ाई करते वक्त बहुत सारे distractions होते हैं जैसे कि ओनलाइन गेमिंग वगेरा वगेरा हम इससे कैसे बचें हैं? ये श्टूडल है क्या? दिपेश, अधिताब, कमाक्षी एवं मननन परिक्षा में आने व्याले व्यवधान पर और इससे कैसे बाहर निकलें इस विशय पर आपसे मार्क दर्शन चाहते हैं. कृप्या मार्क दर्शन करें माननिय प्रधान मंतरी जी. सबसे पहले तो निर्णय ये करना है कि आप स्मार्ट है कि गैजेट स्मार्ट है? कभी कभी तो लगता है कि आप अपने से भी जादा गैजेट को जादा स्मार्ट मान देते हैं. और गल्ती वहींशे शुरू हो जाती है. आप विश्वास करिए परमात्मा ने आपको बहुत शक्ति दी हैं. आप स्मार्ट है, गैजेट आप से स्मार्ट नहीं हो सकता है, आपकी जितनी स्मार्टनेस ज्यादा होगी उतना गैजेट का सही उपयोग आप कर पाएंगे. ये वो एक इंस्टूमेंट है, जो आपकी गती में नई तेजी लाता है. ये अगर हमारी सोच बनी रही, तो मैं समझता हूँ कि शायद, शायद आप उससे छुटकारा पाएंगे. दूसरा, देश के लिए बहुत बड़ी चिंता का विशा है, जी. मुझे कोई बता रहा था, कि भारत में एवरेज छे गंते लोग स्क्रीन पे लगाते हैं, छे गंते. अब जो इसका बिजनेस करते हैं, उनके लिए तो खुशी की बात है. जब मोबाइल फॉन पर टॉक टाइम होता था, तो टॉक टाइम में कहते हैं कि उस समय एवरेज 20 मिनिट जाती थी. लेकिन जब से स्क्रीन और उसमें से रील क्या होता है, एक बार शुरू करने के बार निकलते हैं कि उसमें से बाहर, क्या होता है, नहीं बोलेंगे. अच्छा, आप लोग कोई रील देखते नहीं है? नहीं देखते हैं ना? तो फिर शर्माते क्यों हो, बताओ ना, निकलते हैं कि बार अंदर से? देखिए हमारी क्रियेटिव उमर और हमारी क्रियेटिविटी का सामर्थ, अगर एवरेज हिंदुस्तान में छे गंटे स्क्रीन पर जाएं, तो यह बहुत चिंता का विश्य है. एक प्रकार से गैजेट हमें गुलाम बना देता है, हम उसके गुलाम बन करके जी नहीं सकते हैं, पर मातमा ने हमें एक स्वतंत्र अस्तित्व दिया है, स्वतंत्र व्यक्तित्व दिया है, और इसलिए हमें सचेत रहना चाहिए, कि कहीं मैं इसका गुलाम तो नहीं हूँ, आपने देखा होगा आप कभी भी देखे होगे मेरे हाथ में कभी कोई मुबाइल फोन शायदा प्रेयरली कभी देखा होगा मैंने क्यों अपने आपको समाल के रखा हुआ है जबकि मैं एक्टिव बहुत हूँ उसके लिए समय मैंने टाइक किया हुआ है उस समय के बहार में ज्यादा नहीं करता हूँ और इसलिए लोग तो मैंने देखा है अच्छी मीटिंग चल रही है बहुत अच्छी और थोड़ा सा वैब्रेशन आया तो ऐसे निकाल के देखता है मैं समयता हूँ कि हमने खुदिने कोशिश करनी चाहिए कि हम इन गैजेट्स के गुलाम नहीं बनेंगे मैं एक स्वतंत्र वेटीक रहूँ मेरा स्वतंत्र अस्पीक रहे और उसमें से जो मेरे काम की चीज़ है उस तक ही मैं सिमित रहूँगा मैं टेक्लोलोजी के उप्योग करूँगा मैं टेक्लोलोजी चे बागूँगा नहीं लेकिन मैं उसकी उप्योगीता और आवश्यक्ता अपने मुताबिक करूँगा अब मा लीजिए आपने ओनलाइन धोसा बनाने की बढ़िया रेसिपी पढ़ ली गंटा लगा दिया कौन-कौन से इंग्रेडियन्स होते हैं वो भी कर लिया पेड बर जाएगा क्या बर जाएगा क्या नहीं बरेगा न उसके लिए तो दोसा बना के खाना पुड़ेगा न और इसलिए गेजेट जो परुस्ता है वो आपको पुन्रता नहीं देता है आपके भीतर का सामर्त आप आपने देखा होगा पहले की जमाने में बच्चे बड़े आराम से पहड़ा कर देते थे पहड़ा बोलते हैं और बड़े आराम से बोलते थे और मैंने देखा है कि जो भारत के बच्चे विदेश जाते थे न तो विदेश के लोगों को बड़ा अश्रे होता था कि यह कैसे इतना पहड़ा बोल देता है अब उसको कुछ ल है हो गया है यानि हम अपनी क्षमता खो रहे हैं हमें अपनी क्षमता खोए बिना क्षमता को आगे बढ़ाना यह हमें कॉंसियसली प्रयास करना पड़ेगा अधरवाइज धीरे-धीरे-धीरे करके वह विधा खतम हो जाएगी हमारी कोशिस होनी चाहिए कि हम अपने आपको लगारता टेस्ट करते रहें मुझे आता है कि नहीं आता है वरना तो आजकल तो आटिप्शियल इंटरीजियंस के इतने प्रेटफरम आए है कि आपको कुछ करने के जरूत नहीं है उस प्रेटफरम पर जागर कर चैट पर चले जाएगी है तो आपको दुनिया भर की दूसरा हमारी हाँ आरोग्य का जो सास्त्र है पुरातन भारत में आरोग्य का उसमें उप्वास की परंपरा होती है कि कुछ जरा ऐसा लगता है तो आप फास्टिंग करो कुछ हमारे देश में कुछ रिलीजियस रिज्यूल्स में भी होता है फास्टिंग करो अब वक्त बदल चुका है तो मैं आपको कहूंगा क्या आप हफ्ते में कुछ दिन या दिन में कुछ गंटे ये टेक्नोलोजी का फास्टिंग कर सकते हैं क्या कि उतने गंटे उस्ती तर्फ जाएंगे ही नहीं आपने देखावोका कई परिवार होते हैं कि गहरमें बड़ा दसवी-बारवी दसवी-बारवी ढबा टेंशन शूरू में नहीं हो जाता है अगर हम इतने जागुलों के टीवी पर तो परदा लगा देते हैं लेकिन क्या हम स्वभाव से तय कर सकते हैं कि सब्ता हमें एक दिन मेरा डीजिटल फास्टिंग हो कि नो डिजिटल डिवाइस मैं किसी को हाथ नहीं नगाऊंगा उसमें से जो फायदा होता है उसको अबजर कीजिए धीरे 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 आपको उसका समय बढ़ाने का मन करेगा उसी प्रकार से हमने देखा है कि परिवार हमारे तो छोटे होते जा रहे हैं और परिवार भी इस डिजिटल दुनिया में फॉस रहे हैं एक ही घर में माँ बेता बहन भाई पापा सब रह रहे हैं और एक ही कमरे में वो उसको वाट्सप कर रहा है कि मैं आपकी इक बात बता रहा हुँ है कि माभी पापा को वाट्सप करेगी कि देखा होगा आपने घर में सब बैठे हैं साप में हर अपने मुबैल में ख्वया हुआ है उदर देख रहा है यहीं हो गया है ना मुझे बताईए परिवार कैसे चले का जी पहले तो बस में ट्रेन में जाते थे तो लोग गप्पे मारते थे अब अगर connectivity मिल गई तो पहला काम यही जैसे दुनिया भर का काम उन्हीं के पास है उनके बिना दुनिया रूख जाने वाली है यह जो बिमारिया है इस बिमारियों को हमें पहचानना होगा हम अगर इन बिमारियों को पहचानेंगे तो हम बिमारियों से मुक्त हो सकते हैं और इसलिए मेरा आगर है, घर में भी, क्या आप एक एरिया ताय कर सकते हैं क्या परिवार में जा के आज ही ताय कीजिए, एक एरिया ताय करी, यह एरिया जो है, नो टेक्न नो लोजी जोन मतलब वहाँ टेक्नलोजी को एंक्री नहीं मिलेगी वहाँ आना सकुब्रिवं और शृप ता ये बipर के अंदर आपको जीवन जीने का आनन्द शुरू होगा, आनन्द अगर सुरू होगा तो आप उसकी गुलामी वे से बाहर आओगे, बहुत बहुत देनवाद। Thank you, Honorable Prime Minister Sir, for sharing such light-hearted mantra of digital fasting to tackle challenging situations in such an easy manner. मा निनिय प्रधान मंत्री जी, हिमालय पर्वत माला मस्थित, प्रकृतिक सौंदर्य सभरपूर, यूनियन टेरिटरी, जम्मू से, निदा, हमसे आभासी माध्यम से जोड रही हैं, एवं आपसे प्रश्न पूछना चाहती हैं. निदा, अपना प्रश्न पूछे. अधनिय प्रधान मंत्री जी, भगवाल निदा, यूनिय प्रधान मंत्री जी, भगवाला मंत्री जोड रहे हैं. पान कृष्णे के उपदेश की भूमी, खेल जगत में ख्याती प्राप, नीरत चोपड़ा जैसे विख्यात खिलाडियों के प्रदेश, हर्याना के पलवल से प्रशांद आपसे प्रश्ण पूछना चाहते हैं. प्रशांद कृपिया अपना प्रश्ण पूछे. मानिनिय प्रदान मंत्री जी, नमस्कार. मेरा नाम प्रशांद है. मैं शहीद नायक राजेंदर सिंग, राजकिय, मौरलल संस्किर्ती, वरिष्ट माद्यमिक विध्याले, हतीन, जिला पलवल, हर्याना के कक्षा बारवी, विज्ञान संकाय का छातर हूँ. मेरा आपसे यह प प्रशांद मानिनिय प्रदान मंत्री जी, निदा और प्रशांद की तरहा देश भर के कड़ोरो जात्र आपसे परिक्षा परिनाम पर तनाव का प्रभाव इस विशे पर मार्गदर्शन जाते हैं. मानिनिय प्रदान मंत्री जी. देखिए परिक्षा के जो परणाम आते हैं उसके बाद जो तनाव है उसका मूल कारण एक तो हम ले परिक्षा देकर कि जब गर आए तो घर के लोगों के ऐसे पांट पढ़ाए कि मेरा तो शांदार पेपर गया है मेरा तो बिलकुल नब्बे तो पक्का है और बहुत अच्छा करके आया हूँ तो घर के लोगों का एक मन बन जाता है और हमको भी लगता है कि वो गाली खानी है तो महिने भर के बाद खाएंगे अभी तो बता दो उनको और उसका परिणाम लियाता है कि वेकेशन का जो टाइम होता है परिवार ने मान लिया होता है तो तुम सज बोल रहे हो और तुमने तुम अच्छा रिजल्ट लायर लाने ही वाले हो ऐसा माल देते हैं वो अपने दोस्तों को बताना सुरू करते थे नहीं इस बार तो बहुत अच्छा किया उससे और बहुत मेहनत करता था अरे कभी खेलने नहीं चाता था कभी रिष्टेदर के हैं शादी है कि बास यह तो फॉर्ट सेकंड के पीछे रहे गा ही नहीं और जब रिजल्ट आता है चालिस पैटालिस मार्क फिर तुफान खड़ा हो जाता है और इसलिए पहली बात है कि हम सच्चाई से मुकामला करने की आदत छोड़नी में चाहिए हैं हम कितने दिन तक जूट के सहारे जी सकते हैं कि स्विकार करना चाहिए हम मैं आज गया लेकिन मैं एक्जाम ठीक से नहीं गई मेरी मैंने कोशिश की थी अच्छा नहीं हुगा अगर पहले से ही आप कह देंगे और मार्ली जे पांच मार्क ज्यादा आ गए तो आपने देखा होगा घर में तानाम नहीं होगा वो कहेंग जो मांदन है वो से अच्चाा धिपता है इसलिए आपको दूसरा है तनाव का करण कि आप के दिमाग में आपके दोस्त भरहे रचते हैं कि वो ऐसा करता है तो मैं ऐसा करऊगा है उसा करता मैं इसा करूँगा करास में बहुत ही होनार बच्चा होता है हम भी होनार होते हैं 19-20 का फर्क होता है दिन रात हम उस competition के भाव में जीते हैं तनाव का ये भी एक कारण होता है हम अपने लिए जीए अपने में जीए अपनों से सीखते हुए जीए शिखना सबसे चाहिए लेकिन अपने भीतर के सामर्थ पर बल देना चाहिए अगर ये हम करते हैं तो तनाव से मुक्ति की संभावना ये बढ़ जाती है दूसरा जीवन के तरफ हमारी सोच क्या है जिस दिन हम मानते हैं कि ये exam गई मतलब जिन्दिगी गई फिर तो तनाव शुरू होना ही होना है जीवन किसी एक स्टेशन पर रुखता नहीं है जी अगर एक स्टेशन छूट गया तो दूसरी ट्रेन आएगी दूसरे बड़े स्टेशन पर ले जाएगी अब चिन्ता मत कीजिए एक्जाम वो end of the life नहीं होता है जी ठीक है हमारे अपनी कसोटी होनी चाहिए हम अपने आपको कसते रहे अपने आपको सचते रहे यह हमारी कोशिश होनी चाहिए लेकर हमें इस तनाव से मुक्ति का मन में संकल्प कर लेना चाहिए जो भी आएगा मैं जिन्दगी को जीने का तरीका जानता हूँ मैं इससे भी निपट लूँगा और यह अगर आप निकट कर लेते हैं तो फिर आराम से हो जाता है और इसलिए मैं समझता हूँ कि इस प्रकार के परिणाम के तनाव को कभी-कभी उतना मन में लेनी के आवशक्ता नहीं है जी धन्यवाद माननीय प्रधान मंत्री जी आपका अनुभाव सुनकर हमें नई जेत ना आई है आपका धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, Our Akshara Siri lives in the Rangareti district in Telangana She is in quest of a significant subject and looks up to you for directions Akshara, please put forth your question माननीय प्रधान मंत्री जी, सादर नमशकार मेरा नाम है आर Akshara Siri मैं जवाहर नौदे विद्याले Rangareti, Hyderabad की नवी कक्षा की छात्रा हू मान्यवर, मेरा प्रश्न है, हमें अधित परशाएं सीखने के लिए क्या करना चाहिए मैं इसमें आपकी मार्गदर्शन चाहती हूँ धन्यवाद श्रीमान Thank you Akshara, Honorable Prime Minister Sir इसी से मिलता जुलता प्रश्ट, Ritika Goad के, भारत की रिदे नगरी भोपाल से आई है वे हमारे साथ सबागार में है Ritika कृपय अपना प्रश्न पूछे अदर्ने प्रधान मंत्री जी, नमस्कार मेरा नाम Ritika Goad के है मैं भोपाल मद्दपरतीश, कक्षा, बारवी की चात्र शाच की सुभाश उत्करष्ट मादमिक विद्ध्याले स्कूल फोर एक्सिलेंस की चात्रा हूँ Sir, मेरा कृशन आपसे यह है कि हम अधिक से अधिक भाशाएं कैसे सीख सकते हैं और ये क्यों जरूरी है धन्यवाद धन्यवाद रितिका, मानिनी प्रधान मंत्री जी कृपया अक्षरा और रितिका को बहु भाशी कौशल प्राप्त करने के लिए मार्ग दर्शन करें जो की समय की आवशक्ता है मानिनी प्रधान मंत्री जी बहुत ही अच्छा सवाल पूशा आपने वैसे मैं शुरू में कह रहा था कि बाकी चीज़े छोड़ करके थोड़ा फोकस होते जाईए फोकस होते जाईए लिकिन एक ऐसा सवाल है कि जिसमें मैं कहता हूँ कि आप जड़ा एक्स्टर वड़ होए जाईए थोड़ा बहुत एक्स्टर वड़ होना वह जिरूरी होता है और यह मैं इसलिए कह रहा हूँ भारत विविदिताओं से भरा हुआ देश है हम गर्व के साथ कह सकते हैं कि हमारे स्पास सैक्ड़ो भाषाए हैं हजारों बोलियां है यह हमारा रिचनेस है हमारी सम्रुद्धी है हमें अपनी इस सम्रुद्धी पर गर्व होना चाहिए कभी-कभी आपने देखा होगा कोई विदेशी वेक्ति हमें मिल जाए और उसको पता चलेगा अब इंडिया के हैं तो आपने देखा होगा कि थोड़ा सा भी वो भारत से परिचित होगा तो आपको नमस्ते करेगा नमस्ते बोलेगा पुरनाउंसेशन में थोड़ा इदर उदर हो सकता है लेकिन बोलेगा जैसा ही वो बोलेगा आपके कान सच्चत हो जाते है उसको पहले एक राउन में अपनापन मैस्सूस होने लगता है अच्छा यह विदेश्य व्यक्ति नमस्ते बोलता है मतलब की कॉम्यूनिकेशन की कितनी बड़ी ताकत है इसका यह उदरन है इतने बड़े देश में आप रहते है आपने कभी सोचा है कि शौक के नाते जैसे हम कभी सोचते हैं मैं तबला सिखूँ कभी मैं सोचता हूँ मैं फ्लूट सिखूँ मैं सितार सिखूँ पियानो सिखूँ ऐसा मन में करता है कि नहीं करता है वो भी एक हमारी अतिरिक विधा डेवलप होती एक नहीं होती है अगर ये होता है तो मन लगा करके अपने अडोस प्रोडोस के राज्य की एकाथ दो भाषा सिखने में कह जाता है कोशिश करनी चाहिए और सिर्ब हम भाषा सिखते हैं मतलब बोलचाल के कुछ वाक्य सिख जाते हैं सा नहीं है हम वहां के अनुभवों का नीचोर जो होता है एक एक भाषा की जब अभिवक्ति होना शुरू होती है ने तो उसके पीछे हजारों साल की एक अभीरत अखन अभिचल एक धारा होती है अनुभव की धारा होती है उतार चड़ाव की धारा होती है संकटों का सामना करते हुए निकली हुई धारा होती है और तब जाकर के एक भाशा अभिवक्ति का रूप लेती है हम एक भाशा को जब जानते हैं तब आपको उस हजारों साल पुरानी दुनिया में प्रवेश करने का द्वार खुल जाता है और इसलिए बिना बोज बनाए हमें भाशा सिखने है मैं कभी भी हमेसे मुझे दुख होता है बहुत दुख होता है हमारे देश में कहीं पर कोई एक अच्छा स्मारक हो पत्थर का बना हुआ और कोई हमें कहे कि यह दोजार साल पुराना है तो हमें गर्व होता है कि यह होता है कितना बढ़िया चीज दोजार साल पहले थी कितना बढ़िया बनाया है हमारे पुरवजों को कितना ग्यान होगा अब मुझे बताईए दुनिया की सबसे पुरातन भाषा दुनिया की सबसे पुरातन सिरु हिंदुस्तान की नहीं दुनिया की सबसे पुरातन भाषा जिस देश के पास हो उस देश को गर्व होना चेक नहीं होना चाहिए सीना तान करके दुनिया को कहना चेक नहीं कहना चेक विश्व की सबसे पुरातन भाषा हमारे पास है कहना चेक नहीं कहना चीए आपको मालू है हमारी तमिल भाषा ये दुनिया की सबसे पुरानी भाषा है पूरी दुनिया की इतनी बड़ी अमानत इस देश के पास है इतना बड़ा गवरव देश के पास है है लिए हम सिना कान करके दुनिया में कहते नहीं है मैं पिछली बार जब युनों में मेरा भाशन था है तो मैंने जान बुझकर कुछ तमिल बाते बताई है कि मैं दुनिया को बताना चाहता था मुझे गर्ब है कि तमिल भाशा दुनिया के सिष्ट वासा दुनिया के सबसे पुरानी भाषा कि मेरे देश के हमें गर्व करना चाहिए अब देखें बड़े आराम से उत्तर भरत का व्यक्ति दोसा खाता है कि नहीं खाता है खाता है कि नहीं खाता है संभार भी बड़े मेजे से खाता है कि नहीं खाता है तब तो उसको उत्तर दक्षिन कुछ नजर नहीं आता है दक्षिन में जाईए आप तो वहाँ परोड़ा सब्जी भी मिल जाती है पूरी सब्जी भी मिल जाती है और बड़े चाव से लोग खाते हैं गर्ब करते हैं कोई कोई तनाव नहीं होता है कोई रुकावट नहीं होती है जितनी सहस्ता से बाकी जिन्दगी आती है उतनी ही सहस्ता से और मैं तो चाहूंगा हर किसी ने कोशिश करनी चाहिए कि अपनी मात्रु भाष्षा के उपरां भारत की कोई न कोई भाष्षा कुस्तों सेंटेंसिस आने चाहिए आप देखिए कि आपको आनन्द आएगा जब ऐसे व्यक्ति को मिरोगे और दो वाक्य भी अगर आप उसकी भाष्षा में बोड़ोगे एक दम अपनापन हो जाएगा और इसलिए भाष्षा को बोज के रुप में नहीं अब मुझे आत है मैं जब बहुत साल पहली के बार स सामाजी काम में लगा था तो मैंने एक बच्ची को और मैंने देखा है कि बच्चों में भाष्षा को कैच करने की बड़ी गजब की ताकक होती है अड़प कर देते बहुत तेजी से तो मैं कभी हमारी हाँ केली को मिल के मजदूर परिवार था एमदाबाद में कभी उनके भोजिन के लिए जाता था तो तो वहाँ एक बच्ची थी तो कई भाषाय बोलती थी क्यों कि एक तो वो मजदूरों की कॉलोनी थी तो कॉस्मो कॉलिटी हिंदी उसकी माताजी केरल से थी पिताजी बेंगाल से थे पुरा कॉस्मो कॉस्मो कॉलने हिंदी चलती थी कि बगल में ये परिवार मराठी था ठांध और स्कुल जो होती ती वो गुजराती होती थी महरां था वो साटार साल की बच्ची भेंगाली मराठी मलियालम हिंदी इतनी तेज घती इसे बढ़िया बोलती थी और गरबंगर पार पाट लोग बैटेंए इससे बात करने बंगाली में बंगाली में करेंगी इसके तो मुझड़ाति में करेंगी आर्देश की बैच्ची थी कि यहन्यों हुआ उसकी उसकी प्रतिभाः खील रही थी और इसनिलहें मेरा तो आप से कि हमारे पुर्वजोन ऐसी भाषा होती है यह हर हिंदुस्थानी को गर्व होना चाहिए हर भाषा पे गर्व होना चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी भुभाशिकता पर आपके मार्ग दर्शन के लिए धन्यवाद Honorable Prime Minister Sir, from the historically acclaimed city of Katak, Sunanya Tripathi, who is a teacher, requests your directions on an important matter. Ma'am, please ask your question. नमस्कार Honorable Prime Minister Sir, Sunanya Tripathi, who shares your guidance on motivating students for taking interest in academics? Honorable Prime Minister Sir. यहने सबाल टीचर का था? यह सई थाना? देखे, आजकल अनुभव आता है कि टीचर अपने में खोई रहते हैं. आपी तो मेरे आधा वाक्य बोला, आपने पकड लिया. वो एक निश्चीत, शिलेबस्त, बीस मिनिट, तीस मिनिट बोलना है, आपना कड़कड़ बोल देते हैं. और फिर इसमें कोई हिलेगा इदर उदर तो देखा होगा आपने, यह तो मेरे अपने बच्पन के अनुभव के बार बता, तो आजकान तो टीचर अच्छे होते हैं. मेरे जमाने में शाइद ऐसा नहीं होगा, इसलिए मुझे टीचरों के आलोचना करने का हक नहीं है, लेकिन कभी कभी मैं देखा था कि टीचर जो तैयारी करके आये हैं, और अगर वो भूल गए, तो चाहते नहीं कि बच्चे पकड़ लें उनको, उनकों बच्चों से छिपाना चाहते हैं, तो वो क्या करते हैं? एक कात की दरब, एई, खड़ा हो जाओ, क्यों ऐसे बैठाए, क्यों ऐसा कर रहा है, क्यों ढिकना कर रहा है, यहने पूरी पांसाद मिनिट उसमें लगा देंगे, इतने में अगर विशे याद आ गया, तो गाड़ी वापिस आएगी, वरना फिर मानों कोई हस पड़ा, उसको पगड़ेंगे, क्यों हस आए पूरी अज़ा है, आज भी ऐसा ही होता है, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता होगा, अब तो टीचर बहुत अच्छे होता है, आपने देखा होगा, टीचर भी अभी मुबाइल फोन पर अपना सिलिबस लेके आता है, मुबाइल देखकर के पढ़ाता है, ऐसा करता है ना, और कभी उंगली इधर उदर डब गई, तो वह हाथ से निकल जाता है, वह खोटता रहता है, क्यों उसने पूरी तरह टेक्नलोलोजी को सिखा नहीं है, जरूरी दो चार चीजे सीख लिए और इधर उन्गली अड़ गई, तो फिर वो डिलीट हो जाता है, या खिसक जाता है, हाथ नहीं लगता है, बड़ा परशान हो जाता है, शर्दियों में भी पसे ना सूर जाता है, उसको लगता है कि ये बच्चे और उसके कारण, जिसकी अपनी कमिया होती है, उसका एक स्वभाव रहता है, दूसरों पर एक्स्ट्रा रॉप जमाना, ताकि अपनी कमिया बाहर ना आए, मैं समझता हूँ, हमारे शिक्षक मित्रों ने विद्यार्तियों के साथ जितना अपनापन बनाएंगे, विद्यार्ति आपके ज्ञान की कसोटी करना नहीं चाहता है, यह हमारा ब्रह्म है, टीचर के मन में होता है, कि विद्यार्ति, आपको कोई सवाल पूसता है, तो आपकी एक्जाम ले रहा है, जी नहीं, अगर विद्यार्ति सवाल पूसता है, तो मान के चलिए उसके अंदर जिग्यासा है आप उसकी जिग्यासा को हमेशा प्रमोट कीजिए उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासा ही उसकी जिग्यासा ही उसकी जिंदगी की बहुत बड़ी अमानत है किसी भी जिग्यासू को चूप मत कीजिए उसको टोक मत दीजिए उसको सुरिए आराम से सुरिए अगर जवाम नहीं आता है तो आप उसको कहिए देख बेटे तुन्हें बहुत अच्छी बात कही है और मैं तुम्हें जल्दबाजी में जवाब दूँगा तो अन्याय होगा ऐसा करो हम कल बैठते हैं तो मेरी चेंबर में आ जाना हम बाते करेंगे और मैं भी तुमको समझने की प्रहस करूँगा इस विचार तुम्हें कहा से आ जा और मैं भी कोशिश करूँगा इन बिट्मिन पर मैं गर जाकर के स्टड़ी करूँगा जरे गूगल पर जाओंगा इस विचार जाओंगा पूछ लूँगा और फिर मैं तयार होकर क्या हूँगा पर दूसरे दिन में उसको पूछ नुगा अच्छा भी तुम्हें यह विचार आया कहा से इतना उत्तम विचार है इस विचार में कैसे आया तुम्हें उसको पुछकार तो फिर कहिए देख सच मुछ पैसा नहीं है रियालिटी यह है उसको तुरंट स्विकार कर जेगा और आज भी स्टूडन्स अपने टीचर की कही हुई बात को बहुत मुल्यवान समत्ता है अगर एकाँ एकाँ गलत बात बता दी एकाँ गलत बात बता दी तो उसकी जिंदगी में वो रजिस्टर हो जाती है और इसलिए बात बताने से पहले समय लेना बुरा नहीं है हमने बात में भी बताए तो चलता है कि दूसरा डिसिप्लीन का सवाल है कि ट्रास में कभी कभी टीचर को क्या लगता है अपना रुबाव पैदा करने के लिए जो सबसे दूर्बल स्टूड़न्ट होता है उसको पुछे कि बताओ तुम समझे के नहीं समझे तो आब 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 करता रहेगा तू तू में में चर रहे तो फिर डाट देंगे मैं इतनी महनत कर रहा हूं इतना पढ़ा रहा हूं तुमको कुछ समझ नहीं आ रही है है अगर मैं टीचर होता तू मैं करता है अच्छे 3 सुझिंट उनको कैसा बताओ उल्वे तुम कैसे संझे इसको बढ़िया समझाएगा तो जो ने समेझ रहा है वह स्टूडन आज्शा तू उसको समझाएगा Explore और जो अच्छे स्टूरंट है उनको मैं प्रतिष्ठा दे रहा हूं तो अच्छे बनने की कॉम्पटिशन शुरू होगी स्वाभावी कृते कॉम्पटिशन शुरू होगी दूसरा जो इस प्रकार चे अनुशासन में नहीं है ध्यान केंद्रित नहीं करता है ट्रांस में भी कुछ दूसरा और एक्टिविटी करता है टीचर अगर उसको अलग बुलाने अलग बुला करके बात करें प्यार से बात करें देख यार कल कितना बढ़िया भी शेयता अब तुम खेल रहे थे अब चलो आज खेलो मेरे सामने खेलो तुम्हें बहुता आएगा बढ़ फाइदा होता ही नहीं होता उससे अगर समवाद करते तो उसको एक अपनापन महसूस होता वो कभी इंडिसिप्ल नहीं करता ची लेकिन उसके एगो को आपने अगर हट किया तो फिर दिमाग फट गेगा कुछ लोग चतुराई भी करते हैं चतुराई भी जबी कभी मोनिटर बन जाता है तो उसको भी लगता है यार मुझे तो ठोड़ा ठीक से वहवार करना पड़ेगा तो वो फिर खुद को अपने आपको ठीक करता है और सब को ठीक रखने के लिए अपने आपको एड़ेस्ट करता है अपनी बुराईयों को कंट्रोल करने कोशिश करता है शिक्षक को प्रिय होने का प्रयास करता है और अल्टीमिल्टी परणामी आता है उसकी जिन्दगी बदल जाती है और उसके माध्यम से क्लास्रूम का इंवार्मेंट भी सुधर जाता है तो अनेक तरीके हो सकते हैं लेकिन मैं मानता हूं कि हमें डंडा लेकर के डिसिप्री करेंगे तबी लाब होगा बहुत-बहुत धन्यवाद मानिनी प्रिधानमंत्री जी इतनी सरल्ता एवं गहराई से जीवन मूल्यों की प्रेणा पर आपका कोटी-कोटी धन्यवाद मानिनी प्रिधानमंत्री जी परीक्षा पर चर्चा 2023 के अंतिम प्रश्न के लिए मैं आमंत्रित कर रही हूं दिल्ली से श्रीमती सुमनमिश्रा जो की एक अभिभावक है वे सबगार में उपस्थित है और आपसे अपनी जिग्यासा का समधान चाहती है माम क्रिपया अपना प्रश्न पूछिये गुद मॉर्निग ओनरेबल प्राइम मिनिस्टर मैसल्फ सुमनमिश्रा सर आइ सीक यूर अड्वाइस और हाओ शुर स्टूदिन बिहें इन सोसाइटी थैंक यू सर दन्यवाद मैम मानिनी प्रिधानमंत्री जी स्टूडन सोसाइटी में कैसे बिहेव करें यही पुछना है ना आपको मैं समझता हूं कि इसको थोड़ा अलग दारे में रखना चाहिए हम किस सोसाइटी की बाद करते है जो हमारा सरकल है वो जीनके बीच हम बैठते उड़ते हैं कभी अच्छी बुरी बातों में टाइम बिताते हैं टेलीफोन पर गंटे बिता जेते हैं अगर उस लिमिटेड वर्तुल की बात करते हैं तो आप बच्चे को जैसा कहोगे वैसा यहां जूते पहन करके आओ यहां जूते निकालो यहां इस ढंक से वहवार करो यहां उस ढंक से करो ऐसा आप कह सकते हैं लेकिन हकिकत यह है को उसको एक घर के दाइरे में बंद नहीं रखना है उसको उसको समाज में जितना व्यापक उसका विस्तार हो होने देना चाहिए मैंने तो कभी कहा था शायद परिक्षा पर चर्टा पर ही कहा कहीं और कहा मुझे आप नहीं है मैंने कहा था कि दस्वी बानवी की एक्जाम के बाद कभी बच्चे को पहले अपने स्टेट में उसको कहो कि लोग ये पैसे तुम्हें इतना देते हूँ और पांच दिन के लिए तुम इतनी जगा पर गुम करके वापिस आओ और वहाँ के फोटो वहाँ का वरनन सब लिकर करके लिया आओ फैको उसको हिम्मत के साथ आप देखिए वो बच्चा बहुत कुछ सिक करके आएगा जीवन को जान करके उसमें विश्वाथ बढ़ेगा फिर वो आपको ये नहीं चिलाएगा और बारवी कहा है दुसकों कहो तुम राज्य के भाहर जाकर को आओ देखिए ये इतने पैसे हैं ट्रेन में जाना है विदाउट रिजर्विशन जाना है सावान इतना होगा इतनी चीजे खाना दे दिया है जाओ इतनी चीजे देखकर क्या आप और आकर के सब को समझाओ आपने सचमुच और बच्चों का ट्रायल लेते रहना चाहिए उनको समाद के भिन भिन बर्गों में जाने के लिए प्रेदित करना चाहिए उसको कभी पूछाना चाहिए कि तुम्हारी स्कूल में इस बच्चे ने इस बार कबड़ी में अच्छ खेला तर तो मुसको मिले क्या जाओ जासकी कर जांब के ने बच्चे नीद भी क्यान मिले में अच्छा काम किया तो तुम जाकर के मिलकर आया है ओ ह unreasonable विसको उसका बंधनों में मद्ध बांध ए आप मुझे पताईए को ये फर्मान निका ले कि अब पतंगों को पतंगे बोलते हैं ले हैं पतंगों को इनिफंप पहनाएंगे तो क्या होगा क्या होगा कोई लोजिक है क्या हमें बच्चों का विस्तार होने देना चाहिए उनको नए नए दारिये में ले जाना चाहिए मिलवाना चाहिए कभी हमें भी ले जाना चाहिए उसको हमारी हाँ छुटियों में रहता था का मामा के गर जाना फलानी जगा पे जाना ये क्यों होता था इसका अपना एक आनंद होता है उसके एक समस्कार होते है एक जीवन की रचना बनती है हम अपने दाइरे में बच्चों को बंद मत करें हम जितना ज्यादा उनका दाइरा बढ़ाएंगे हाँ हमारा ध्यान रहना चाहिए हमारा ध्यान रहना चाहिए कि उसकी आदते कही खराब तो नहीं हो रही है कमरे में खोया हुँआ तो नहीं रहता है उदासिन तो नहीं रहता है पहले भोजन पे बैरता था तो कितनी हसी मजाग करता था आजकल हसी मजाग बंद कर दी क्या प्राब्लम है माबाप को तुरंट स्पार्क होना चाहिए ये तब होता है जब बच्चों को वो एक अमानत की रूप में इश्वर ने उसको एक अमानत दी है इस अमानत का सवरक्षन सवर्दन उसका दाईत्व है ये भाव अगर होता है तो परनाम अच्छे आते हैं ये भाव अगर होता है मेरा बेटा है मैं कहूंगा वो ही करेगा मैं ऐसा साव इसलिए तूजी ऐसा बनना है मेरी जिन्द की मैसा था तेरी जिन्द की मैसा होगा तो फिर बात बिगड़ जाती है और इसलिए आवश्यक्ता यही है कि खुले पंसे हमें समाज के विस्तार की तरफ उसको ले जाने का प्रयास करना चाहिए उसको जीवन की भिंद भिंद चीजों में जुड़ने के लिए करना चाहिए मैं तो कभी कहूंगा मान लीजे आप क्या वो साप श्रसंदर वाले लोग आते हैं कभी बच्चे को कहो बहुत तुम जाओ इसके साथ बात करो वो कहां का रहने वाला है कहां से निकला इस दंदे में कैसे आ गया क्यों सिखा चलो मुझे समझाओ वो उसको के बच्चों का विस्ताथ जादा हो वो बंदनों में न बन जाए उसको खुला असमान दीजिया उसको अवसर दीजिये वो समाज में ताकत बनके उपरेगा बात बहुत धन्यवाद धन्यवाद and for making exams not a reason to worry but a season to celebrate and enjoy this brings us to the culmination of a spectacular event that was a symphony of inspiration and encouragement a melody of memories that will forever resonate within our hearts. We extend our deepest thanks and gratitude to the honorable Prime Minister for gracing this hall with his presence and infusing us with his radiant spirit प्रधान मंत्री जी द्वारा परिक्षा पे चर्चा ने हमारे जैसे करोडों बच्चों की बेचैनी घबराहट एवं हार मानने की प्रविर्ती को उत्साह उमंग एवं सफलता की ललक में बदल दिया है धन्यवाद मानने ये प्रधान मंत्री जी कोटी कोटी धन्यवाद और मैं जुरू चाहूँगा कि हमारे विद्यार्फी हमारे अभिभावक हमारे टीचर्स ये अपने जीवन में ताय करें कि प्रिक्षा का जो बोज बढ़ता चला जा रहा है एक मातावन क्रियेट हो रहा है उसको जितना ज्यादा हम डाइलूट कर सकते हैं करना चाहिए जीवन का उसको सहज हिस्सा बना देना चाहिए जीवन का एक सहज क्रम बना देना चाहिए अगर ये करेंगे तो परिक्षापने आपके उत्सों बन जाएगी हर परिक्षापने का जीवन उमंग से भर जाएगा और ये उमंग उतकर्ष की गारंटी होता है उस उतकर्ष की गारंटी उमंग में है उस उमंग को लेकर के आप चले यही मेरी आपको शुक्तामनाय है बहुत बहुत धन्यवाद माननिय प्रधानमंत्री जी ने इस बात पर बल दिया कि हम सभी मिलकर एक ऐसा वातावरन बनाएं कि जानना, सीखना, विध्यारती के लिए सहज हो जाए उसे एक खुला आसमान दें उसे अफसर दें और इस समय परीक्षा पेचर्चा 2023 के अंतरगर्थ अपने संभोधन और विध्यारतियों के सवाल के बाद उनसे बाचीत करते हुए माननिय प्रधानमंत्री अलग-अलग राज्यों से आए 9-12 अक्षा के विध्यारती अपने अनुभव प्रधानमंत्री जी से सांचा करते हुए और आज बहुत से रोजमर्रा के उधारन के माथ्यम से जीवन से जुड़े मूले प्रधानमंत्री जी ने विध्यारतियों के साथ सांचा किये और हमने देखा नाकेवल स्टुडेंस बलकि पेरेंस और टीचर्स ने भी उनसे सवाल बूचे फिर चाहे माँ की गती विध्यों को अब्सर्फ करके टाइम मैनेश्मेंट सीखने की बात हो और यहाँ पर विध्यारती सेल्पी लेते हुए ये फोटो उन्हें जीवन भर याद रहेगा और उमीद करते हैं प्रेरित भी करेगा कि वो सहचता से अपना जीवन जीएं अपने भीतर के अंदर जो सामर्थे हैं उस पर बल दें रोजमर्रा के उधारन में प्रधान मंत्रीज ने कहा कि जैसे पतंग की डोर जब उलट जाती है तो उसे शक्ति लगा के नहीं बलकि आराम से सुलजाय जाता है क्रेकिटर जब मैदान पर उतरता है तो ओडियस जो है उससे बहुत अपेक्षा करती है उसी तरह से विध्यारतियों से भी समाज अपेक्षा तो करता है लेकिन हमें दबाव के दबाव में नहीं आना है ट्रेनिंग हर किसी के लिए अलग-अलग विकिट कीपर है तो अलग बोलर है तो अलग और अनुभव की बहुत महत्ता है सभी विध्यारति चाहते हैं कि ये जो बहुत ही खूबसूरत लमा है और एक सकरात्मक उर्जा जो तालकट और इंडोर स्टेडियम में महसूस की जा सकती है इस पल को वो अपने कैमरे पे कैद कर ले लेकिन जहां तक डिजिटल जमाने की बात है तो जरूर सोशल मीडिया पर ये फोटोस भी दिखेंगे आपको पर साथी साथ प्रधानमंत्री जी ने आगरे किया कि जैसे उपवास का एक प्रक्रिया है उसी तरह से क्या हम डिजिटल फास्टिंग भी कर सकते हैं कि सब्ता हमें एक दिन या दिन में कुछ घंटे हम गैजट से दूर रहें हम अपने आपको जाधा स्मार्ट हूँ मैं किसी भी गैजट का गुलाद नहीं बनूँगा तो टेक्नोलोजी तो बहुत ज़रूरी है प्रगिर्थी के लिए लेकिन उसकी उप्योगिता मैं अपनी सक्षमता के अनुसार करूँ विभिन पोशांकों में रंग भी रंगे परिधानों में चात्र चात्राएं इस बार परिक्षा पिचर्चा कारेक्टरम में समिलित होए है एक और रोजमर्ण का उधारन जो प्रधान मंत्री जी ने आज अपने संबोधन में बताया कि जब कोई एक मेकैनिक दो मिनिट में दो सो रुपे की बात की और कैसे उसने वो जीप एकदम ठीक कर दी और जब पूछा गया कि दो मिनिट के लिए दो सो रुपे तो उसने कहा इस तो मेरे वर्षो का अनुभव है तो कैसे स्किल पर हम फोकस करें बात जब स्मार्ट वर्क और हार्ड वर्क की आई तो वहाँ पर भी कैसे हम स्मार्टली हार्ड वर्क कर सकते हैं उसके कई उधारन माननी ये प्रधान मंत्री जी ने सभी के साथ सांच्छा किये जब आलोचना से जुड़ा सवाल आया कि कभी-कभी हमारे अभिभावक या शिक्षक हमारी आलोचना कर देते हैं तो प्रधान मंत्री जी ने कहा कि अगर आप चाहते हैं समरिद लोकतंत्र बने तो उसके लिए आलोचना तो शुद्धी यग्यतर है और इसलिए आलोचना हो सकती है जिसके लिए अध्यन और एनलेस बहुत ज़रूरी है यहां पर जो चात्र चात्राय आये हैं उनमें दिव्यांग स्टूडेंट्स भी शामिल है और भारत का जो जी ट्विंटी का एजेंडा है उसमें इंक्लूजन पर ज़रूर बल दिया गया है तो विकास सभी तक पहुंचे शिक्षा के अफसर प्रगित के अफसर सब तक पहुंचे यह बहुत ज़रूरी है खेलों की अगर बात करें तो भारत ने फिर चाहें उलम्पिक खेल हो या पैरलिंपिक खेल दोनों में ही सराहनिय प्रदर्शन किया है एक और बहुत रोचक सवाल विध्यारतियों ने पूछा था कि हम किसी भी परिक्षा में अनुचित साधुनों का उप्योग ना करें उससे कैसे बचें तो प्रदानमंत्रीज ने कहा कि देखिए बरिक्षाई तो बहुत होती है अगर गलत रस्ता अपना कर हो सकता है किसी एकार परिक्षा में आप सफल हो जाएं लेकिन जिन्गी में मुश्किलात आएगी और जो महिनत करते हैं उन्हें प्रदानमंत्रीज ने कहा कि आप और मैं अमीद है कि अब जब वो आगे मार्च अपरेल में परिक्षा में बैठेंगे तो आज का ये जो दिन हैं ये तस्वीर हैं और जो उन्होंने पॉइंट्स नोट कियो होंगे उन्हें वो याद रखेंगे ताकि उनकी सेहत बिल्कुल ठीक रहे अच्छी शारिरिक, मा आवनात्माक और आध्यात्मिक सेहत के साथ वो किसी भी परिक्षा में बैठें जीवन की परिक्षा में भी सफल हो एक विद्यारती ने जब कहा कि मैं एवरेज स्टूडेंट हूँ तो वहां पर भी प्रधान मंत्री जी ने कहा कि बहुत ज़रूरी है कि हम घर परिवार मे बैठ कर मुल्यांकन ज़रूर करें ताकि हमें अपनी सीमाओं का पता रहे अपने पोटेंशल का भी पता रहे लेकिन उन्होंने कई ऐसे उधारन दिये जहां पर सामाने व्यक्ति ने जब आसामाने कारे किया तो उसने देश निर्मान के लिए बहुत योगदान दिया घर में कभी-कभी आलोचना होनी चाहिए लेकिन आलोचना और टोका टाकी में फरक है और उन्होंने माता-पिता से आग्रे भी किया कि जिस हट तक हो सके टोका टाकी से बचिये बच्चों को एक उन्मुक्त उड़ान भरने के लिए अवसर दीजिये ध्यान रखिये कि वो किसी गलत आदत में ना पढ़ जाए ये चोटी-चोटी बाते हैं कि तो आप देख रहे था ये सीधा परसालन परिक्षा पर चर्चा तुरोश की मास्टर PCR मेश MARK में फूल अटेंडेंस और जिस तरह से प्रधान मंत्री ने इस पूरे दो गंटे ये परिक्षा पर चर्चा चली और कई आस्पेक्ट पर धायमन्त्री ने कवर गें